बेंजमीन फ्रेंक्लिन उन्ने संयुक्त राज अमेरिका का एक मार्थरसन स्थापक पिता के रूप में जाना जाता है। जिन्नोंने अमेरिका को प्रिटिन से मुक्त कराने में बहुत बढ़ा योगदान दिया था। फ्रेंक्लिन को सौतंतरता की घोषणा और अमेरिकी सम्विधान का मसौधा तयार करने का असरे भी दिया जाता है बेंजामिन फ्रेंक्लिन का जन्म 17 अप्रेल 1790 को हुआ था वे राजनितिक यही नहीं एक लेखा, व्यंगकार, वैग्यानिक, अविसकारक, सैनिक, राजनाइक एवाम नागरिक कारक अकतावी थे आपने जरूर अमेरिकन टॉलर का नोट तो देखा ही होगा, अधिकान्स नोटों पर बेंजामिन फ्रेंक्लिन की ही फोटो लगी होती है बेंजामिन फ्रेंक्लिन अमेरिकी इतिहास में बहुत पर सिद्ध ग्यक्ति रहे है दोस्तो आज इस पोस्ट में हम बेंजमिन फ्रेंकलिंग के तीस सबसे महतपूर प्रेणादाई वे अनमोल विचार पढ़ेंगे जब भी आप पानी की गहराई मापना चाहते हैं तो कभी भी तोनों पैरों का इस्तमाल ना करें अग्यानी होना उतनी सर्म की बात नहीं है जितना की सीखने की इच्छा ना रखना है यदि कोई व्यक्ती अपने धन को ग्यान अरजित करने में खर्च करता है तो उससे उस ग्यान को कोई नहीं जीन सकता ज्यान के लिए किये गए निवेश से हमेशा अच्छा प्रतिफल प्राप्त होता है निश्चित रूप से इस दुनिया में कुछ भी निश्चित नहीं है सिवाए मृत्यू और करों के आप रुख सकते हैं लेकिन यह समय आपके लिए नहीं रुखता हमें अपना खोया हुआ समय वावस नहीं मिलता है धन से आज तक किसी को खुसी नहीं मिले और नहीं मिलेगी जितना अधिक व्यक्ती के पास धन होता है वह उससे कहीं अधिक चाहता है धन रिक्तिस्थान को भरने के बजाए सोन्यता को पैदा करता है बीस वर्स की उम्र में इनसान अपनी अच्छा से चलता है तीस में पुद्धी से और चालिस में अपने निर्णे से एक घर एक घर नहीं है जब तक की सरी के साथ साथ मन के लिए भोजन और आग नहीं है तयारी में असफल होना मतलब आप असफल होने की तयारी कर रहे हैं संतोस्ती गरीब पूरुसों को अमीर बनाती है असंतोस अमीर लोगों को गरीब बनाता है छोटे-छोटे खर्चों से साबधान रही है क्योंकि एक छोटा सा छेथ भी बड़े से चहाज को दुबा सकता है जीवन में दुखत बात यह है कि हम बहुत जल्दी बड़े हो जाते हैं लेकिन समस्दार देर से होते हैं भगवान उनकी सहायता करता है जो स्वयम अपनी सहायता करते है बड़िमान व्यक्तियों को सलहा की जरूरत नहीं होती मूर्खर लोग इसे स्विकार नहीं करते पैर के फिसलने की चोट ठीक हो सकती है लेकिन जुबान फिसलने के बाद कुछ नहीं हो सकता है अगर तुम मुझे कहोगे तो मैं भूल जाओगा अगर तुम मुझे सिखाओगे तो मैं याद रखो लेकिन अगर तुम मुझे समस्याय सुलजहन में सामिल करोगे तो मैं सीख जाओग僕 कुछ लोग 25 की उम्र में मर जाते हैं लेकिन उनका अंतिम संसकार 75 वर्स की उम्र में ही होता है युद्ध वह होता है जब सरकार तुम्हें बताए कि बुरा कौन है क्रांती वह होती है जब तुम अपने लिए निर्णे लेते हो क्या आप जीवन से प्यार करते हैं फिर समय प्रबाद ना करें क्योंकि जीवन इसी से बना है जिस व्यक्ति के पास थैर है उसके पास वह सब कुछ हो सकता है जो वह चाहता है जो पहारी दुनिया में हमारे साथ खटित होता रहता है हम उस पर नियंतरन नहीं रख सकते हैं परंतु जो हमारे अंदर है हम उसे तो नियंतरन कर सकते हैं अगर आप मिर्तियों को भी प्राप्त हो गए तब भी आपको भुलाया नहीं जाए इसके लिए या तो कुछ लिखने योग के लिख दो या फिर लिखने योग के कारे कर लो वह जो इंसान सांधी और चैन से जीना चाहता है उसे हर वो चीज नहीं बोलनी चाहिए जो ओजानता है या देखता है संतोस्ती गरीब फूर्सों को अमीर बनाती है और असंतोस अमीर लोगों को गरीब बनाती है निरंतर विकास और प्रगदी के बिना सुधार, उपलबदी और सफलता जैसे सब्दों का कोई महत्व नहीं चीटी से अच्छा उपदेशक, दूसरा और कोई नहीं क्योंकि वह अपना काम करते वक्त हमेशा खामोस रहती है चाल चलना और विजवास खाक करना मुर्खों का काम है क्योंकि उनके पास इतना दिमाग नहीं होता कि इमानदारी से कैसे काम करा जाए इनसान ने अपने दुखों का एक बड़ा हिस्सा अपने जूटे अनुमानों के द्वारा बनाया है जो इनसान पहाने बनाने में ज़्यादा अच्छा है वह सायथ ही किसी और काम में अच्छा हो बागी यहां तक पहुंच गए हूँ तो उसका मलग वीडियो आपको काफे पसंद आया है तो आपसे निवेदन है कि अंगोटे वाला बटन दबाके इसे लाइक जरू करें और कमेंट बाक्स पर चरू बता के जाना कि वीडियो आपको कैसे लगी दूसरा अगली वीडियो किस परकार के देखना चाहेंगे और किस टॉपिक पर चरू बता के जाना और अपने अंदर की मोडिवेशन को हमेशा जगाए रखें बिलते अगली वीडियो में God Bless You